नमस्कार, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. Kumbh rashi Mahashivratri है कोई इच्छा अधूरी अगर तो एक कर ले शुभ मुहूर्त में उपाय, फिर देखिए कैसे जीवन में होता है चमत्कार। मान्यता है कि सृष्टि के प्रारंभ में इसी दिन ब्रह्मदेव ने रुद्र के रूप में अवतरण हुआ था और शास्त्रों की माने तो इसी दिन प्रलय भी आया था। इसी दिन प्रदोष के समय भगवान Shiva तांडव करते हुए संपूर्ण सृष्टि को अपने तीसरे नेत्र की ज्वाला से समाप्त कर देते हैं। इसलिए इस दिन को महाशिवरात्रि, काल रात्रि भी कहा जाता है। और ऐसी भी मान्यता है कि इस दिन Shiva जी का विवाह माँ पार्वती से हुआ था और इसलिए पूरे हर्षोल्लास के साथ बारात भी निकाली जाती है और इस दिन शिवलिंग की उत्पत्ति भी हुई थी। तो इतने सारे कारण हैं इस दिन से जुड़े हुए, तभी तो Shiva जी को ये दिन खास तौर पे बहुत ही प्रिय है और Shiva जी का प्रिय दिन है तो भला हम भक्त उनके शरण में क्यों ना जाएं। Shiva जी इस दिन बहुत प्रसन्न मुद्रा में होते हैं, इसलिए इस दिन Shiva जी की पूजा करने से बहुत जल्द मनोकामनाओं की पूर्ति हो जाती है। Shiva जी को इस दिन जल में काला तिल डालकर एक चुटकी अर्पित करें, साथ ही नमः शिवाय का अनवरत जप कीजिए। मान्यता है कि तिल मिले हुए जल से इस दिन Shiva जी का शिवलिंग का अभिषेक करने से वंश की वृद्धि होती है। दोस्तों, आप वीडियो के अंत तक बने रहें, हम आपको ढेर सारी जानकारी देंगे ताकि और साथ में खास एक उपाय ताकि आपका जीवन संवर जाए। कहते हैं अगर शिवरात्रि के दिन आप केसर का तिलक लगाते हैं अपने माथे पे, कंठ पे या नाभि पे, तो ऐसा करने से आपके जीवन में ये जो गुरुदेव होते हैं, गुरु बृहस्पति, ये मजबूत होते हैं और जीवन में संपूर्ण सुखों की प्राप्ति आपको होता है, आप भोग कर पाते हैं इस जीवन का। न चिंता न भय हो, भोलेनाथ आपकी जय हो। दोस्तों, सबसे पहले कुछ मोटिवेशनल लाइन आपके लिए। ना पूछो मुझसे मेरी पहचान, मैं तो भस्मधारी हूँ, भस्म से होता जिनका श्रृंगार, मैं उस महाकाल का पुजारी हूँ। ए जन्नत अपनी औकात में रहना, हम तेरी जन्नत के मोहताज नहीं, हम गुरु भोलेनाथ के चरणों के वासी हैं, वहाँ तेरी भी कोई औकात नहीं। खुशबू आ रही है कहीं से भांग की, शायद खिड़की खुली रह गई है मेरे महाकाल के दरबार की। हर हर महादेव, हर हर महादेव। जिनके रोम रोम में Shiva हैं वही विष पिया करते हैं, जमाना उन्हें क्या जलाएगा जो श्रृंगार ही अंगार से किया करते हैं। हीरे मोती और जेवरात तो सेठ लोग पहनते हैं, हम तो भोले के भक्त हैं इसलिए रुद्राक्ष पहनते हैं। Mahashivratri का पर्व फाल्गुन मास के चतुर्दशी तिथि को मनाए जाने वाली महाशिवरात्रि Shiva और पार्वती के विवाहोत्सव के रूप में भी मनाया जाता है।
पूजा का शुभ मुहूर्त है इस दिन सुबह सात बजकर चार मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर बीस मिनट तक अत्यंत ही शुभ मुहूर्त रहेगा। और आप चाहें तो गोधूली बेला, जिसे हम प्रदोष काल भी कहते हैं, यानी न दिन हो न रात हो, उस टाइम में अगर आप पूजा करते हैं तो आपकी समस्त मनोकामना पूर्ण होती है। वैसे हम बतला दें, बहुत सारे भक्त रात्रि में पूजा उपासना करते हैं शिव जी का, जिसे हम निशीथ काल कहते हैं। और इस समय पूजा का शुभ मुहूर्त है आधी रात्रि में बारह बजकर सात मिनट से बारह बजकर संतावन मिनट तक। आप इस दिन व्रत रख सकते हैं। शुभ मुहूर्त में पूजा आराधना कीजिए, भोलेनाथ आपका भंडार भरे। ऐसी मान्यता है कि शिव जी शिवलिंग में विराजते हैं प्रदोष काल के समय में। तो इस समय शिव जी की अगर आप कृपा चाहते हैं तो इसी समय पूजा करें, शीघ्र ही अब आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। आप चाहें तो अपने घर में भी पूजा कर सकते हैं और मंदिर में शिवलिंग पर भी पूजा कर सकते हैं। मंदिर में शिवलिंग पर पूजा करने का विशेष विधान है। वहाँ पर चूँकि जागृत रहते हैं शिव जी, इसलिए वहाँ पर आपको ज़्यादा फल मिलेंगे। आप एक घी का दिया जरूर जलाइएगा और स्वास्थ्य संबंधी अगर परेशानी है तो ओम होंग जुंग सह इस मंत्र का जप जितना ज़्यादा हो जरूर कीजिए और आपका स्वास्थ्य उत्तम बना रहेगा। शिव जी का सबसे प्रिय दिन है महाशिवरात्रि और सभी भक्त शिवलिंग पर दूध, जल, घी, शहद, शक्कर की धारा अर्पित करते हैं। घी अगर आपके वंश में वृद्धि नहीं हो पा रही है, संतान की प्राप्ति चाहिए तो घी से अभिषेक करें और फिर जल चढ़ाएं। आप देखिए आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। कहते हैं भांग, धतूरा, बेलपत्र, समी पत्र आक अर्पित करने से शिव जी सभी इच्छा को पूरी करते हैं, रुके हुए तमाम काम बनते हैं। पूजा के दौरान हर हर महादेव का जयकारा लगाते रहिएगा, नमः शिवाय का जप कीजिएगा अनवरत, आपकी मनोकामनाएं बहुत जल्द पूरी होगी। और इस दिन समस्त पापों का नाश करने के लिए भी आप इस दिन पूजा कीजिए, उनसे मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना कीजिए। कहते हैं अगर आप विवाहित हैं, आपका वैवाहिक जीवन में परेशानी है तो इस दिन का व्रत जरूर रखना चाहिए। और साथ ही उत्तम जीवन साथी की प्राप्ति के लिए भी आप इस दिन उपाय जरूर कीजिए, आपको संपूर्ण फलों की प्राप्ति होगी। और शिव जी को सात इलायची जरूर अर्पित कीजिए और नमः शिवाय का जप करते रहिए ताकि आपकी मनोकामना पूरी हो जाए और शिव जी आपका भंडार भरे। दोस्तों, इस दिन आप केसर का तिलक लगाना मत भूलिएगा। अगर आप कंठ पे, माथे पे, नाभि पे केसर का तिलक लगाते हैं तो आपका देवगुरु बृहस्पति भी मजबूत होता है और जीवन में संतान, सुख, ऐश्वर्य, आपका जीवन साथी, सब सुखों का आपको भोग प्राप्त होता है। तो आप इन चीज़ों का प्रयोग करके अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं। हम फिर मिलेंगे। हर हर महादेव।